नमस्कार प्रिमित्रो मैं निलेस मारा जैव इंकटे जी सावित्री योति शंकला को आजागे बढ़ाते हुए मेरी प्रेमित्रो आज हम बात करेंगे कुम्भ लगन वालों के बिशे में यदि आपका कुम्भ लगन है चाहिए लड़के का कुंडली हो या लड़की का कुंड कूद चलू जोगी अभीत हमने लगन से में लगा करके मट लगन वालों कि तक मैंने बता कितने प्रकार का राजयों होता है शुक्र मैंदे बनाया है आज हम प्लम लकन लेकर के हाजिर हुआ हुए निए में बताएंगे कि परैकर के हापके कुंडली मुराज योग है और उ कुम्ह लगन में बनने वाले राज योगों की विशे में यहाँ एक लगन चार्ट बनाया हूं और यह पहला घर आपको क्या देखना है अगर पहले घर में अगर 11 अंक लिखा है तो सम्मन लेजीक आपका कुम्ह लगन की कुंडली है तो कि जो अंक यहां रहेगा एक सरी के ब कुम्ह लगन में गुरू शुक्र की घर में हो और शुक्र गुरू की घर में हो इसे प्रबल राज योग कहते हैं इसे परिवर्तन राज युद्व करके हैं कुम्ह देखेंगे माले अपका कुम्ह लगन है तो तीएस कiा हो देखिये दुटिएसं को में मीन हो गया है झाल को माले इंक लिएक कम्ह इवा कि वहां बजानदे करे नियुक्तर के लिए.. देखिए गुरु कहां कहां है दुतियस भी है और लाफेश भी है उकुम लगने की बाद चल रही है तो यदि आपका गुरु शुक्र की घर्म बैठा हो शुक्र का अंड़ी चतुरतेश क्या है दो अंखेनी विश्वरासी उगआ भागेश क्या है साथ ने तुलारासी उगआ तो यदि आप अपनी कुम्ली देखिए कि गुरु यदि यहां बैठा हो चतुरत भाव में या गुरु यहां भागे भाव में बैठा हो और भागे जो सुक्र है चाहे यहां बैठा हो यहां बैठा हो लता समल एक प्रश्न यह है कि गुरु जाकर के शुक्र के घर में बैठा हो और शुक्र जाकर के गुरु के घर में बैठा हो इसे बोलते हैं परिवर्टन राज़ीगी आपका कुम्बलगन है पापका देखिये मेराची का स्वाम्य गुरु हुआ और लाभे जो है धनु इसक यहां तो त flavors बेठाऊ यहां बेठाऊ और इसका स्वामी शुक्र यहां बेठाऊ यहां बेठाऊ जब गूरू की महत्षाइएगी यह शुक्र की महत्षाइगी यह बुर्फ्ल कि जब महाद्रस आएगी अंतरस आएगा तो यह प्रवल आपके जीवन में राजयोग बनेगा विक्ति उच्छ पत्पे उच्छायों पर जाएगा प्रनामुष्ण करेगा यह तो स्रवत अरजड़ें की यह कार होगी यह पहला नियम गुरु मंगल के घर में हो और मंगल अब आपको देखना अपने कुल्यमें गुरु यह त्रती भावम बैठा हो या दसं यानि कर्म भावम बैठा हो और और यहां और स्वामि मंगल दुती भव बैठाओ या तो यहां लध्यों परिवर्थ सूत्र क्या कहता है घुरू मंगल की घर्म बैठाओ किसे प्रवल राज वंता है ऐसे पत्ति अपनानों करते पी जब गुरुआ की महात्व सायगी अंतरस्रायगत्विक्ति को इसका लाप अवश्य मिलेगा तीसरा नियम पंचम भाव में बुद्ध हो और लाव भाव में गुरु चंद्रया मंगल के साथ हो यह प्रवल राजयू बनता है देखिए कि पंचम भाव क्या है यहां देखिए यह पंचम भाव करते हैं अभ्यास प्रवल राजयूग बनता है जब गुद्ध का या गुरू का या आपका चंद्रमा का या मंगल का जब महादसायगा अंतरसायगा तो प्रवल राजयूग आपके जीवन में प्राफ्त होगा आगे बढ़ते हैं जिए आपका कुम मलग्न है तो लगनेश धनेश और भाग् प्रवल राजयूग बनेगा उद्रान के रूप लेगेंगे आपका देखिए लगनेश लगनेश क्या है कुम एनिकस्वामी स्थानी हो गए और सणी कुंडली यू होता है तुला का उच्छ का बताया है अगर आपकी कुंडली में माल लेजे शनी यहां बैठाओ तुला का उच्छ का हो गया कि प्रवल राजयूग स्थानी की जब महादस आएगी अंत्रदसायगत व्यक्ति को जीरो से हिरो बनाएगा विक्ति उच्छ पत्पिपना रानुसन करें दूसरा सुत क्या है धनेश इनुती वाव को धनेश करते हैं धनेश भी उच्छ का हो यह तो स्व अगर पराफ होगा यहां बैठा होगा यहां बैठा होगा तो इक प्रवल राजयोग बनेगा जब शुक्र की महादसायगी अंत्रदसायगत विक्ति उच्छ पत्पिपना विसमें शंपूर निकी जीवन में शुक्राफ होगा अगे बढ़ते हैं पाच्वानियं लगनेश शनी और भागिश शुक्र केंद्र में हो या त्रिकोण में हो कि प्रवल राजयोग बनता है यह जो पहला घर है चौथा साथ दस्वाव कहते हैं एक पांच नौभाव को त्रिकोण कहते हैं सुत्र क्या कहता है रगने शनी और भागेश शुक्र अगर एक साथ हो करके यहां बैठाओ यहां बैठाओ यहां इसी खेंदर भाव करती है यह तो एक पांच नव भाव बैठाओ जब शुकर की महादस आएगी अंतरतस आएगा तो यह प्रबल राज्योगिनके जीवनमायदा और विक्ति उच चाहिएों पर नाम करेगा शंकोन इसकी जीवन शुक प्राप्त होगा चटवानियम पंचमेश और भागेश केंद्र में हो या तो तु तो भी प्रबल राज्योग बनता है पंचमेश भागेश पंचमेश क्या देखिए बुद्ध है क्योंकि तीन मीथों के साहिं बुद्ध इसके शुक्र अगर शुक्र और बुद्ध यूति करके एक साथ केंद्र में बैठे हो यानि एक जार साथ दस भावं बैठा हो यह पांच नौ भावं बैठे होंगे यह प्रबल जो है राज्योग बनता है और विक्ति बहुत ही उचायों जाता है अच्छा पोश्ट प्रा दाओंद्ये के श्वामी केंद्र में होो या त्रिकोरमी हो अभ्स तो समनिये लगनेश क्या है शनी पंचमेश क्या हे बुद्ध भावंगेश का संदुन की बात चल जिक सबक्राइन्य जवकिति का अब राज्योग बनता है और विक्टि उचा दन्यौ पांच नुप यह कि इप जाता है सब कारिन का अच्छे गंचे संपोर्ण होता है आगे बड़ते हैं पन्चमेश और करमेश क्यूटी केंद्र में हो या तो तुर तो ये प्रभल राज्यों बनता है सुर्ट क्या है पन्चमेश और करमेश अब बुंस में मंगल और है एक साथ क्यों इनितर करके के अंदर में बैठियों के रह नाम में बन कड़わかता है घर अगे बढ़ते हैं त्रितियेश मंगल देखा जाए त्रितियेश मंगल केंद्र में हो या तु त्रिकोण में हो आपस में परिवर्तन करता हो कि यह प्रबल राज्यों बनता है त्रितियेश मंगल अब यहां देखेंगे एक दो तीन त्रितियेश क्या है मेश है या यह मंगल तहां बैठा हो कें के स्वामियों के साथ 11 59 स्वामियों के साथ तुमेर आपस में परिवर्त तो तो आपस करोश्वा कि बैथा हो तो प्रबल राज वह बनता है जब उन गहांग्रह का महात्सायग एक इंगल अंतर सब्चाइओं की महात्स होता है अगे बढ़ते हैं ये आपकी कुंडली में खस्टेस क्टवा जोरुग भाव भाव भी कहते हैं और हस्टेस जो है नोकरी का अभी स्थान बताया गया है यहां कर नहीं जुक्त ज़र चन्द्रमा आपके कुंडली में खस्टेश चंद्रमा यदि छट्वे भावं बैठे हो या आठ्वे भावं बैठे हो या बहुंदे हो या बाहर भावं बैठी से बुलते हैं हर्ड जो देखा जाए तो चंद्रमा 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 काफी हानिकारत भी बताया गया है तीन-चार वर्ष तक लेकिन फल अच्छा देगा उसके बाद अडवित की उचायों पर जाता है इसे बोलते हैं हर सराध्योग दूसरा अस्ट्रमेस्ट चंद्रमा के बुद्ध आपका चंद्रमा बैठ बैठा हो आटवे घर्म बैठा हो या बारावे घर्म बैठा हो इसे बोलते हैं सरन राज्योग जब गुद्ध की महाल सायगी अंत्र सायगा दिविक्ति की जीवन में अवश्य इसका लाग मिलेगा अवश्य राज्योग का फनिको प्राप्त होगा ब्याइस क्या है शनी इसे बोलते हैं बिपुल राज्योग सनी अधवुद फल देगा चट्रूम बैठा होगा तो रोगोपुनास करेगा अस्टम सनी बैठेगा विक्ति को दिरिगायों करता है और यहां सनी बैठेगा विक्ति को आवश्य नोक्री दिलाएगा बिदेश यात्रा कराएगा बाह नाम रोशन करेगा प्रीमित्रों यहीं मालिया आपका कुम्ब लगने कुछ ऐसा यह आपके कुंडली बन रहा है पर आपको लाव नहीं मिल रहा है राज्योग का पुलाव प्राप्त निवरत करना कह चाहिए यह लगनेश और पंचमेश और भागिश इसको आपको करना चाहिए इससे आपका प्रवल राज्योग आपका मजबूत होगा लेकिन एक कंडिशन इसका देखना है लगनेश पंचमेश और भागिश यह देखा जाए आपकी कुंडली में नीच काहो कि न बैठा हो यह देखना अगर नीच काहो कि बैठा होगा तो आपका 23 रत्न पहने से पहले अपनी कुंडली किसे अच्छे जोतिसकार को या अच्छे अपनी जो अपनी गुरू हो उनको दिखा करके तो ही रत्न धान करें लगनेश क्या है सनी यह विक्ति स्वयम है यह विक्ति का दिमाग बुद्धि मत्वा कांची जैसे अमारा आपने सरी में सीर हो होगे तो आप सनी को जरूर संग संष्च रायर्वा या स्तन्यो देवी तर्श्च चापू भूंत पीते सही और विश्च बंतुना इस मंत्र का भी अब जातु करें या हो सके सनी मंदिर में जाए हनमान जी का दर्सुन करें और हो सके तो हर सनी बार भृत नहीं से आपका और राजयोग आपका प्रवल बनेगा आपका भागेश क्या शुक्र है तो आप सुक्र वारे के दिन सफेद ची आप दान के सक्कर हो गया दूद हो गया चावल हो गया सफेद अवस्थ हो गया खीर हो गया यह भी आप दान करें इससे भी आपका प्रवल राजयोग अपका को लाव अविश्य अप्राव दोगा तो तेर वीडियो आपको अच्छा लग लाइक पर सब्सक्राइब करें अगले सब्सक्राइब करें नमस्काव